आप सोच रहे होंगे कि आज मैंने क्या बनाया है, तो मैं आज बनाने जा रही हूँ गाजर वाली सेवइयाँ। तो इसमें ट्विस्ट है गाजर। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं इस गाजर वाली सेवइयाँ को बनाना शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, Damita's किचन में आप सभी का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं सेवइयाँ। तो हमने इसके लिए लिए वर्मीसेली का सेवइयाँ लिया है, जो मीडियम साइज़ का सेवइयाँ आता है, थोड़ा मोटा जो रहता है इस साइज़ का। एकदम पतली वाली सेवइयाँ नहीं ली है मैंने, थोड़ी मोटी ली है। तो सबसे पहले हम सारे इंग्रेडिएंट मैं आपको बता देती हूँ। सेवइयाँ, मिल्क, शुगर और मेरा जो ट्विस्ट है वो है गाजर। और यहाँ पर लिया है मैंने शुद्ध घी और एक लौंग है, एक इलायची है। इलायची को हमें क्रश कर लेना है। सबसे पहले हमें भूनना है सेवइयाँ। तो सबसे पहले हम डाल रहे हैं पैन में एक चम्मच भर के घी, एक चम्मच या आधा चम्मच कुछ भी ले सकते हैं, मैं एक चम्मच ले रही हूँ। और इसमें हम डालेंगे घी में ये सेवइयाँ। घी गर्म हो गया था और इसको रोस्ट करेंगे, इसका हल्का सा कलर चेंज होने तक इस घी में। सेवइयाँ जितने अच्छे से रोस्ट हो जाती है उतनी ही टेस्टी लगती है। और इसको रोस्ट करते रहेंगे घुमाते हुए। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है, आप मीडियम से हाई के बीच में रख सकते हैं, एकदम हाई नहीं करिए, अदरवाइज़ सेवइयाँ जल जाएगी। और ये देखिए सेवइयाँ का कलर चेंज हो चुका है। अब हमने कर दिया गैस को ऑफ और हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। सेवइयाँ को हमने प्लेट में निकाल लिया है। और हमने पैन गरम करा है और उसमें हम डाल रहे हैं सबसे पहले मिल्क। मिल्क को अच्छी तरीके से उबालना है। 1 से 1.5 ग्लास मिल्क लेना। मैंने अभी 1 ग्लास डाला है, हाफ ग्लास में और डाल रही हूँ उसमें। ये हाफ ग्लास मिल्क मैंने और ऐड कर दिया है, 1.5 ग्लास मैंने लिया है टोटल। और इसको इसी फेस पे इसमें डालना है इलायची और इसको अच्छी तरीके से उबालेंगे हम। थोड़ा सा इसका मॉइस्चर उड़ने लगेगा, लगभग 5 मिनट्स इसको उबालना है अच्छे तरीके से। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे शुगर और हमारे बाकी के इंग्रेडिएंट्स। और जो दूध मैंने इसमें डाला है वो ऑलरेडी गर्म किया हुआ है मिल्क है। एक्चुअली दूध को अगर हम पहले ही गर्म कर लेते हैं तो जब हम किसी खीर में या मावे में जब दूध डालते हैं तो वो नीचे से लगता नहीं। तो अगर आपने सीधे पैकेट का दूध डाल रहे हैं तो पहले पैन में थोड़ा सा नीचे 1 चम्मच पानी डालिए, उसको फैला दीजिए, फिर दूध डालिए, तो वो नीचे से लगता नहीं है। तो मेरा ऑलरेडी मैंने गर्म दूध लिया था तो मैंने ऐसा नहीं किया है। अगर आप सीधे पैकेट से दूध निकालते हैं तो ध्यान रखिए नीचे पानी डालिए, अदरवाइज़ आप एक अलग बर्तन में गर्म करिए फिर दूध को इस्तेमाल करिए। इसको अच्छी तरीके से उबलने देंगे। और देखिए मिल्क अच्छे से उबलने लगा है। हम गैस को थोड़ा सिम कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे ये जो हमने carrot लिया था, इसको मैंने कद्दूकस करके रखा है, ये डाल देंगे इसमें। इससे ये मेरा खुद का एक्सपेरिमेंट है, तो इससे इसकी रंगत जो होती है सेवइयाँ की वो बहुत अलग हो जाती है और ये बिल्कुल केसरिया सेवइयाँ बन के रेडी होती है और खाने में भी बहुत अच्छी लगती है कलर की वजह से। तो इसमें गाजर मैं इस स्टेज पे इसलिए डाल रही हूँ कि गाजर भी हल्की हल्की हमारी कुक हो जाएगी दूध के साथ। तो इसको अभी हम 3 से 4 मिनट और उबालेंगे।
और दूध को आप अच्छे से उबलने दीजिए। ये देखिए गाजर भी इसमें अच्छे से उबल गई। और अब हम इस स्टेज पे डाल रहे हैं इसमें एक लौंग। लौंग इसलिए डालते हैं कि लौंग से भी थोड़ा सा टेस्ट चेंज हो जाता है। अगर लौंग आपको टेस्ट में अच्छा नहीं लगता है तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे शक्कर, चीनी। तो हम डाल रहे हैं इसमें 1, 2 एंड 3 स्पून भर के शक्कर। शक्कर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, कम मीठा खाते हैं तो कम, और अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो 1-2 चम्मच इसमें शक्कर बढ़ा भी सकते हैं। इसको घुलने देंगे। और अब हम डालेंगे इसमें सेवइयाँ। और अब हम डालेंगे इसमें सेवइयाँ। सेवइयाँ डालने के बाद खीर धीरे धीरे थोड़ी सी हमारी जो सेवइयां की खीर है ये थोड़ी थोड़ी गाढ़ी होने लगेगी। तो हमने सारी सेवइयाँ इसमें पुट कर दी हैं और इसको एक बार अच्छे तरीके से इसमें मिला देंगे। अगर आपको इस स्टेज पे, जैसे मेरी जो खीर बन रही है इसमें मिल्क सफिशिएंट है, पर अगर आपको लगता है कि नहीं मिल्क कम है तो आप ऊपर से भी थोड़ा सा मिल्क ऐड कर सकते हैं। कई सेवइयाँ गाढ़ी हो जाती हैं तो अच्छी नहीं लगती, तो थोड़ी मिल्की, थोड़ी सी लिक्विडिश होनी चाहिए सेवइयाँ, तभी अच्छी लगती है। देखिए गाजर से इसका कलर, इसकी रंगत कितनी बढ़ गई है। तो मैं अक्सर गाजर वाली सेवइयाँ बनाती हूँ तो बच्चों को बहुत पसंद आती है और हमारे यहाँ जितने भी गेस्ट आते हैं वो भी पूछते हैं कैसे बनाई, तो मैं अक्सर ये ट्राई करती हूँ। तो इसलिए मैंने आज आपको भी बना करके दिखाई है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिए। अभी तो ऑरेंज वाली गाजर मिल रही है और ठंडियों में जो रेड गाजर आती है उससे इसकी रंगत और भी अच्छी लगती है। तो बस इसको हम अभी कुक करने देंगे जब तक सेवइयाँ अच्छे से इसमें फूल ना जाए। तो सेवइयाँ अभी फूलने में लगभग 5 मिनट्स तो लगेगा, तो इसको कुक होने देते हैं 5 मिनट्स के लिए। आफ्टर 5 मिनट्स के बाद देखिए सेवइयाँ बन के रेडी है। और आप एक बार चेक भी कर लीजिए कि इसमें एक सेवइया का एक टुकड़ा लीजिए, उसका सीधा दबा के देख लीजिए, कुक हो जाती है और ये फूल जाती है, अलग ही पता चल जाता है। तो हम गैस को कर रहे हैं ऑफ और इसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं सर्विंग बाउल्स में। और ये देखिए सेवइयाँ हमने बाउल में ट्रांसफ़र कर दी है और कितनी अच्छी दिखती है ये। नॉर्मल सेवइयाँ से बहुत टेस्टी ये लुक वाइज भी दिखती है और खाने में भी आपको मज़ा आ जाएगा, बहुत अच्छा लगता है। इसमें जो लौंग का फ्लेवर मैंने डाला है वो इसका टेस्ट चेंज कर देता है। और इसके साथ मैंने यहाँ पर जो है बनाते समय ड्राई फ्रूट्स नहीं डाला है, आपने देखा होगा। और ड्राई फ्रूट्स मैं इसलिए नहीं डालती हूँ क्योंकि मैं इसको गार्निशिंग में यूज़ करती हूँ। और ड्राई फ्रूट्स हम ऊपर से डालेंगे और इसको थोड़ा सा गार्निश कर रहे हैं हम गाजर से। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर थोड़ा सा लुक वाइज अच्छा दिखने के लिए। और अब हम डालेंगे इसमें हमारे कटे हुए नट्स ऊपर से गार्निशिंग के लिए। आप चाहें तो बनाते समय भी डाल सकते हैं। तो देखिए सेवइयाँ कितनी सुंदर दिख रही है और खाने में भी बहुत यमी बनी है ये। आप भी इस तरह से सेवइयाँ बनाइए गाजर के साथ और एंजॉय करिए। Thank you for watching my channel dishes with Damita's kitchen. Thank you everyone.